Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग देखेंगे ना Chapter 9 Reproduction in Plants, और इस चैप्टर का ये थर्ड वीडियो लेसन है। इसके पहले हम लोग फर्स्ट वीडियो लेसन और सेकंड वीडियो लेसन में बहुत सारे चीज़ों को सीख चुके थे। अगर वो वीडियो लेसन आप नहीं देखे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। चलिए आज इस वीडियो लेसन में हम लोग जानेंगे Vegetative Propagation क्या होता है। तो ये देखिए हमारे पास टॉपिक आ चुका है Vegetative Propagation का। तो Vegetative Propagation asexual reproduction ही है। ओके, एसेक्सुअल Reproduction का एक तरीका है। तो इसमें क्या होता है ना, plants के जो अलग-अलग पार्ट्स हैं, यानी सीड के अलावे, हाँ सीड को आप छोड़ दीजिए, हम लोग जानते हैं ना नया plants तैयार करना है तो सीड आ, के हेल्प से नया plants तैयार करते हैं। बट अगर सीड को हम छोड़ दें तो उसके जो और भी पार्ट्स है, जैसे उसके roots हो गए, हाँ स्टेम हो गए या फिर leaves हो गए, तो इसके हेल्प से जब नया प्लांट तैयार होगा तो ये जो प्रोसेस होगा उसको हम क्या कहेंगे ना, Vegetative Propagation कहते हैं। ओके, तो आइए थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं लाइन बाय लाइन और समझने का कोशिश करेंगे कि क्या कुछ कहा गया है हम लोगों को। This type of asexual reproduction is seen in some higher plants. Okay, higher plants में देखे जाने का मतलब क्या हो रहा है, is seen in higher plants. तो हायर plants हम यहाँ किसको कह रहे हैं, हायर plants वैसे plants को कहते हैं जिसमें उसके पार्ट्स डेवलप हो, जैसे उसमें सीड्स भी पाए जाते हो, उसमें roots भी पाए जाते हो, उसमें फ्रूट्स भी हो, ओके, और leaves भी हो, यानी कि आप यूँ कहिए एज ए हॉल वैसे प्लांट जिसमें उसके सारे पार्ट्स डेवलप है वो क्या कहलाते हैं ना, वो कहलाते हैं हायर plants. ओके, तो हायर plants में आ, ये प्रोसेस देखने को हमको मिलेगा, कौन सा, Vegetative Propagation. देखिए, in this method new plants are produce from the vegetative parts. New plants are produce, देखिए एकदम क्लियर लिखा हुआ है, new plants are produce from the vegetative parts. Vegetative parts से नए plants तैयार होते हैं। अब यहाँ पे वेजिटेटिव पार्ट्स किसको कहा गया है तो गौर कीजिए, ये अपना रूट हो गया, स्टेम हो गया और ये leaves, ये क्या कहलाते हैं, वेजिटेटिव पार्ट्स कहलाते हैं। तो इसके हेल्प से हम नए plants को ग्रो करेंगे और इस प्रोसेस में तो आ, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया ना, इसका नाम पड़ गया है Vegetative Propagation. Vegetative Propagation क्यों इसको हम कह रहे हैं, क्योंकि वेजिटेटिव पार्ट से, प्लांट के वेजिटेटिव पार्ट से हम नए plants को ग्रो कर रहे होते हैं, इसलिए इस प्रोसेस का नाम हो गया Vegetative Propagation. हाँ, यहाँ देखिए साफ लिखा हुआ है, it is for this reason that this method is called Vegetative Propagation.
तो Vegetative Propagation आपका स्टेम से हो सकता है, ओके, और इसके बाद रूट से भी हो सकता है और लीफ से भी हो सकता है। तो प्लांट्स के अलग अलग पार्ट से हो सकते हैं, ये तो हम सीख रहे हैं। अब इसमें से हम अभी पहले पढ़ेंगे ना स्टेम से, ओके। तो देखिए अपना नेक्स्ट टॉपिक क्या बन रहा है यहाँ पर, Vegetative Propagation फ्रॉम स्टेम। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना वेजिटेशन, तो ये, ये नहीं होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए था वेजिटेटिव, जो कि अपना ऊपर में लिखा हुआ है, ओके। तो आप इसको करेक्ट कर लेंगे। ये होगा heading Vegetative Propagation from stem. तो स्टेम के हेल्प से नए प्लांट्स का तैयार होना, ये हम अभी देखेंगे। तो आइए हम बात करेंगे। फर्स्ट में हम यहाँ देख ले पिक्चर अपना जो दिखाया गया राइट साइड, ये पोटैटो का पिक्चर दिखाया गया, ओके। और ये पोटैटो क्या है ना, स्टेम है। हाँ, हम लोग ये जान लें, क्योंकि हम लोग को जनरली स्टूडेंट्स को एक कन्फ्यूजन होता है, क्योंकि अंडरग्राउंड है तो रूट होगा, क्योंकि हम लोग जूनियर क्लासेस में पढ़े हुए कि, अ, प्लांट्स के पार्ट जो ग्राउंड के अंदर होते हैं उसको हम लोग रूट्स कहते हैं, ओके। और दो तरह के रूट्स होते हैं, फाइब्रस रूट और टैप रूट सिस्टम, ये हम लोग जानते हैं। तो ये जो पोटैटो है ना अंडरग्राउंड होता है, तो शायद आपको कन्फ्यूजन हो जाए कि ये रूट है, नहीं ये रूट नहीं है, ये क्या है, स्टेम है। तो पोटैटो में हम देख रहे हैं यहाँ बर्ड आइज, जिसको क्या बोला गया है, आइज, ओके। और ये जो आइज है यहाँ से बेबी प्लांट ग्रो करता है। और आप देख सकते हैं या फिर देखे होंगे कभी ना कभी कि पोटैटो में, आ, जो आप आइज देख रहे हैं वहाँ से न्यू प्लांट ग्रो करते हैं, ओके। तो वही फिर डेवलप होते हैं और फिर बड़े प्लांट बनते हैं। तो यू मस्ट हैव ऑब्जर्व, देखिए मैं लाइन बाय लाइन पढ़ लेता हूँ। You must have observe potato tubers, हाँ पोटैटो ट्यूबर्स की बात की गई है। और ये जो हम देख रहे हैं ना, ये पूरा क्या कहलाता है, पोटैटो का ट्यूबर कहलाता है। ये देखिए, हाँ नीचे लिखा हुआ ही हो, नीचे लिखा है ना पोटैटो ट्यूबर, ओके। तो potatoes are the swollen ends of the underground stem. देखिए फिर से यहाँ लिखा हुआ है क्लियर कि ये अंडरग्राउंड स्टेम है, हाँ इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, अंडरग्राउंड स्टेम है of the potato plant. They store food in the form of starch. देखिए पोटैटोज क्या करते हैं ना, फूड स्टोरेज का काम करते हैं, हाँ। और किस फॉर्म में फूड को स्टोर कर रहे हैं, तो स्टार्च के फॉर्म में। तो स्टार्च क्या होते हैं, ये हमारे दिमाग में क्वेश्चन आ गया, ओके, कि स्टार्च क्या है, यहाँ पे तो स्टार्च लिखा हुआ है। तो हम लोग जानते हैं कि फूड के बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं, जैसे अब मैं कुछ कंपोनेंट का नाम यहाँ ले लूँ, अब फैट, फैट्स क्या ना कंपोनेंट है फूड का। इसी तरह से हम बात कर लें प्रोटीन, तो प्रोटीन्स भी फूड के कंपोनेंट है, ओके। फूड आइटम में प्रोटीन्स पाया जाता है, हम लोग जानते हैं सभी कंपोनेंट का अलग अलग फंक्शन है। और इसके अलावा हम ये भी जान रहे हैं कि कार्बोहाइड्रेट भी आपका एक कंपोनेंट ही है, किसका, फूड का। तो स्टार्च जो हम यहाँ लिखे हैं ना, देख रहे हैं स्टार्च क्या है, स्टार्च आपका कार्बोहाइड्रेट का ही एक फॉर्म है। हाँ, ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। आप यूँ कहिए कि स्टार्च क्या है ना, अपना कार्बोहाइड्रेट का कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। तो ये हम समझ गए। और कार्बोहाइड्रेट स्टार्च के फॉर्म में फूड को क्यों स्टोर करता है ये भी आप जान लीजिए, क्योंकि स्टार्च जो है ना इनसॉल्युबल होता है किसमें, वाटर में। हाँ, तो इनसॉल्युबल होने की वजह से ये स्टार्च के रूप में फूड आइटम स्टोर है तो वाटर के साथ वो सॉल्युबल नहीं है तो स्टोर रहेगा। अगर वो कार्बोहाइड्रेट के रूप में रहेगा तो वाटर में सॉल्युबल, ओके, ग्लूकोज के रूप में तो वो नहीं है, ये हम समझ गए। खैर ये सब चीज़ें को हम आगे सीखेंगे। अभी ये जान गए कि फूड स्टोरेज का काम करता है और किस रूप में, तो स्टार्च के रूप में। नेक्स्ट देखिए, each potato tuber has eye like structure called buds. हाँ, तो ये बड्स अभी हम लोगों ने देखा यहाँ पे, और यही जो है ना इसी से आपका बर्ड से ही न्यू प्लांट ग्रो करता है। आप देखिए लास्ट में लिखा हुआ है न्यू प्लांट्स। हाँ, these buds grow into new plants. तो ये तो था पोटैटो का केस, यानी कि पोटैटो में जो नया प्लांट तैयार हो रहा है वो किसके हेल्प से, स्टेम के हेल्प से। तो ये Vegetative Propagation का एक एग्जाम्पल हो गया। क्या और भी ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिसमें स्टेम के थ्रू अपना होता है? तो है हमारे पास एग्जाम्पल, आप देखिए ginger, okay, ginger, turmeric can also produce new plants. हाँ, इससे भी न्यू प्लांट्स बनते हैं, किसके हेल्प से, तो स्टेम के हेल्प से। Vegetative propagation in plants like onion takes place through a special structure called bulbs. ये देखिए अनियन के केस में स्पेशल हो गया, क्योंकि अनियन में जो आपका हो रहा है न्यू प्लांट, न्यू प्लांट जो ग्रो कर रहा है वो स्पेशल स्ट्रक्चर, और वो स्पेशल स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, तो बल्ब्स कहलाता है। ओके, अब यहाँ पे राइट साइड हम लोग देख सकते हैं ऑनियन का बल्ब्स दिखाया गया है, ये देखिए। ओके, ये ऑनियन का बल्ब्स है और इसी के हेल्प से न्यू प्लांट्स जनरेट होते हैं, यानी तैयार होते हैं, किसमें, ऑनियन में। ये तो हम लोग सीख गए। These bulbs are compose to reduce stem with layered fleshy scale leaves. तो ये लीव्स का ही फॉर्म आ गया, हाँ स्टेम ही है, रिड्यूस स्टेम। ओके, तो ये तो ऑनियन हम लोग हर घर में पाया जाता है, हम लोग देखते हैं, वेजिटेबल है, हाँ ना, वेजिटेबल में यूज होता है, तो बहुत ही पॉपुलर है। ओके, तो इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और नेक्स्ट पैराग्राफ की हम बात कर लेते हैं। आइए क्या लिखा हुआ है देखिए, corms in plants like gladiolus and colocasia. Okay, ये दो प्लांट्स के नाम लिए गए हैं, ग्लैडुलस और कोलोकेसिया। इसमें क्या होता है ना, कॉर्म्स होते हैं। अब ये कॉर्म्स क्या होता है, तो बेस, हाँ जो स्टेम है उसके बेस में ग्रो करते हैं। ये अंडरग्राउंड स्टेम का ही फॉर्म है। आप देखिए नेक्स्ट लाइन में हम पाएंगे क्या है। आया corm is a short vertical swollen underground stem. तो ये क्या है ना, अंडरग्राउंड स्टेम, ग्राउंड के अंदर रहते हैं और इसी के हेल्प से न्यू प्लांट ग्रो करता है। किसमें, तो ग्लैडुलस और कोलोकेसिया। और ये हो गया। नेक्स्ट पेज में आ जाते हैं हम लोग। ये देखिए, आ, तो कोलो जो कोलोकेसिया और अभी हम देख रहे थे ग्लैडुलस, उसमें कॉर्म था, तो ये नेक्स्ट लाइन हमको कंटिन्यू करना पड़ेगा यहाँ से। यह corm is a short vertical swollen underground stem that that serves as the storage organ and is used by some plants to survive in winter or other adverse conditions such as drought and extreme heat. तो ये जो आपका कॉर्म हो गया है ना, यहाँ पे हम लोग अभी देखें तो कॉर्म्स क्या करता है, स्टोरेज ऑर्गन है, है ना, स्टोरेज ऑर्गन, स्टोरेज ऑर्गन के रूप में काम कर रहा है। और इसका यूज किस तरह किया जाता है प्लांट्स के द्वारा, तो ये देखिए, and use by some plants to survive in winter. Winter में अपने आप को सर्वाइव करने में हेल्प करता है कौन, कॉर्म्स। और अदर एडवर्स कंडीशन, जब सिचुएशन प्लांट्स के प्लांट्स के आपके ये कि फेवर में नहीं है, एडवर्स एडवर्स कंडीशन हो जाता है, तो एडवर्स कंडीशन में प्लांट्स जो है ना कॉर्म का यूज करते हैं अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। और ऐसा एडवर्स कंडीशन कहने का मतलब हो गया कि ड्राउट या फिर एक्सट्रीम हीट हो जाए, यानी हीट कम हो जाए या हीट ज़्यादा हो जाए, तो उस कंडीशन में प्लांट्स अपने कॉर्म का यूज करते हैं अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। तो ये तो था पैराग्राफ। अब नेक्स्ट पैराग्राफ हम देख सकते हैं, यहाँ पे कैक्टस की बात किया गया है। आ, तो कैक्टी क्या हो गया ना, प्लूरल फॉर्म हो गया, ओके। और अगर हम कैक्टी की बात कैक्टस बोले तो कैक्टस हो गया सिंगुलर फॉर्म। कैक्टस मीन्स ये सिंगल प्लांट की बात होगी। अगर कैक्टी बोलेंगे तो उसके जो ग्रुप्स हैं वो ग्रुप का बात होगा। तो कैक्टी या फिर कैक्टस कह लीजिए, हाँ, can be multiplied by breaking a part from the old stem and growing it in the soil. तो कैक्टस में यहाँ पे लिखा हुआ है कैन बी मल्टीप्लाइड, तो कैन बी मल्टीप्लाइड कहने का मतलब क्या हुआ कि अपनी संख्या कैसे बढ़ाएगा। हाँ, कैक्टस जो है सो अपनी संख्या कैसे बढ़ाता है, यानी नए प्लांट्स उसमें कैसे ग्रो करते हैं, ये इसका मीनिंग हो रहा है। तो cacti can be multiplied by breaking a part from the old stem. देखिए क्लियर लिखा हुआ है ओल्ड स्टेम, हाँ, ओल्ड स्टेम से न्यू प्लांट्स यहाँ पे ग्रो करते हैं। And growing in the soil, तो मिट्टी में सॉइल, हाँ। You must have observed grass growing in the gardens like a thick green carpet. तो आप देखिए ग्रास की बात हो रही है यहाँ पे। You must have observe grass growing in the gardens like a thick green carpet. The garden the gardener puts a few grass plants and soon the whole garden is covered with a green grass cover.
क्या बोला गया कि जो गार्डनर है वो कहीं कहीं है ना, यानी कि few grasses, few grass plants मतलब ग्रास के जो प्लांट्स हैं उसको अपना फील्ड में कहीं कहीं लगा देते हैं। ओके, और फिर वो जो है वही ग्रास आपका ग्रो करके पूरे ग्राउंड में भर जाती है। हाँ, तो ये कैसे हो रहा है इसके बारे में देखिए। This is because the stem of grass grows horizontally. इसका रीज़न ये है कि जो ग्रास का स्टेम है वो हॉरिजॉन्टली ग्रो करते हैं and produces leaves and roots at regular interval, और रेगुलर इंटरवल पे लीव्स और रूट्स को प्रोड्यूस करते हैं और इसके कारण पूरा ग्राउंड आपका भर जाता है किससे, ग्रास से। और हम लोग को क्या लगता है कि ग्रीन कारपेट बिछा दिया गया हो, हाँ, कहाँ पे, ग्राउंड में। आप देखिए, तो ये तो था पैराग्राफ। नेक्स्ट पैराग्राफ की बात कर लेते हैं, आइए। Commercially important plants are often propagated by asexual means in order to sustain and maintain their desirable traits like flower color, flavor, resistance to disease, etc. तो यहाँ पे कॉमर्शियली वर्ड आया है। कॉमर्शियली कहने का मतलब हुआ वैसे प्लांट्स जिसको सेल करके हम लोग मनी को अर्न कर सकते हैं, ये हो गया कॉमर्शियली प्लांट्स। तो कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट प्लांट्स में क्या क्या आएंगे, जैसे रोज प्लांट हो गया, ये देखिए रोज प्लांट, हाँ, फिर आगे है बुगनविलिया, गाभा, ये सब प्लांट्स की बात हो रही है। Are often propagated by asexual means in order to sustain. In order to sustain मतलब क्या हुआ, sustain and maintain their desirable traits, मतलब उसका जो प्रॉपर्टी है, अपना जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, प्लांट्स का अपना कैरेक्टर होता है अलग अलग प्लांट का, तो जो उसका कैरेक्टरिस्टिक्स है, है ना, उसके जो फीचर्स है वो मेंटेन रहे, उसमें उसमें बना रहे, वो कैरेक्टरिस्टिक्स वो लूज न करे, है ना, उसका कैरेक्टरिस्टिक्स हमेशा के लिए बना रहे, इसके बारे में बात की गई है। तो sustain and maintain their desirable traits like flower colour, favourable flavour, क्या फ्लेवर है उसका, उसका फ्लावर का कलर क्या है, और रेसिस्टेंट टू डिजीज एटसेट्रा। तो ये सब उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। इसको मेंटेन करने के लिए, सस्टेन करने के लिए एसेक्सुअल मीन्स अपनाया जाता है, यानी एसेक्सुअल तरीके से उसका आ, नए प्लांट्स का तैयार होता है इसमें। ओके, तो इसमें कौन कौन से मेथड आएंगे ये देखिए। हाँ, इसमें मेथड जो अपना आ रहा है, cuttings may be taken from the parent plant and rooted. तो कटिंग किया जाएगा और फिर कटिंग करने के बाद जो अपना आएगा उसको फिर क्या करना जाएगा, रूटेड, यानी कि लगाया जाएगा ग्राउंड में। And this is done in plants like rose, guava, bougainvillea. ये सब कुछ ऐसे प्लांट्स हैं, हाँ, जिसमें इस मेथड से यानी कि नए प्लांट्स को तैयार किया जाता है। तो गाभा, यहाँ पे रोज़, गाभा और बुगनविलिया, ये सब ऐसे प्लांट्स हैं जिसमें कटिंग करके, है ना, नए प्लांट्स को तैयार किया जाता है। केवल कटिंग ही नहीं, और भी तरीके हैं। देखिए यहाँ पे Other artificial methods like grafting, देखिए अदर आर्टिफिशियल मेथड्स में आ गया grafting, okay, as in mango and citrus plants. Citrus plants कहने का मतलब क्या हुआ, वैसे प्लांट्स जिसके फ्रूट्स खट्टे होते हैं उसको हम कहते हैं साइट्रस प्लांट्स। तो साइट्रस प्लांट्स में सबसे बेस्ट एग्जांपल आप ले सकते हैं लेमन प्लांट, ओके। तो लेमन प्लांट जो है ना, लेमन तो अपना खट्टा ही होता है, खाने में खट्टा होता है, सॉर टेस्ट होता है, ओके। तो लेमन प्लांट को हम साइट्रस प्लांट कह सकते हैं। और इसके अलावे यहाँ पे बोला गया मैंगोज, तो मैंगो में क्या हो रहा है, ग्राफ्टिंग, हाँ ग्राफ्टिंग। आगे है layering in jasmine. Layering method किस में हो रहा है, जैस्मीन में हो रहा है। And are also use for vegetative propagation of plants, okay. तो ये Vegetative Propagation के मेथड ही हैं जो अभी हम लोग बोल बात कर रहे हैं। यहाँ पे ग्राफ्टिंग हो गया या फिर लेयरिंग हो गया या फिर कटिंग्स हो गया, ये सब जो है ना ये क्या हो गए आपका Vegetative Propagation का ही मेथड है। तो यहाँ पे पिक्चर में हम देख सकते हैं क्लियर, यहाँ पे ग्राफ्टिंग दिखाया गया है और लेयरिंग दिखाया गया है। तो पहले तो ये ग्राफ्टिंग हुआ क्या, ये प्लांट पहले से लगा हुआ है, देखिए इसमें रूट है ना, ये प्लांट पहले से लाइव है। अब इसके स्टेम के ऊपर दूसरा कट कराया जाएगा, ओके, और फिर कट करके इसको कॉटन क्लॉथ पीस से बाइंड किया जाएगा ताकि वो उसके साथ क्या होना अटैच हो जाए। हाँ, तो अटैच हो जाएगा तो फिर वो न्यू प्लांट वहाँ पे ग्रो कर जाएगा। तो रोज़ प्लांट में जनरली ऐसा ग्राफ्टिंग देखने को मिलता है। आप अगर परचेज करें हैं रोज़ प्लांट्स मार्केट से तो आप देखेंगे कि उसमें जनरली ग्राफ्टिंग किया हुआ होता है। और लेयरिंग को हम राइट साइड यहाँ पे देख रहे हैं पिक्चर में, लेयरिंग इन जैस्मीन। तो जैस्मीन के स्टेम को पहले यहाँ पे अंडरग्राउंड रख दिया गया, आप देखो अंडरग्राउंड रखा गया, वहाँ पे क्या होना रूट्स डेवलप हो रहे, और जब रूट्स डेवलप हो रहे तो वहाँ से आपका आ, दूसरा प्लांट का यहाँ लीव्स भी डेवलप हो रहा है, और लीव्स जो डेवलप हो रहे हैं ये आपके न्यू प्लांट्स के रूप में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो ये था अपना लेयरिंग। तो अभी हम लोगों ने क्या देख लिया, स्टेम के हेल्प से हाँ नया प्लांट कैसे तैयार हो रहा था, अलग अलग प्लांट्स में एग्जाम्पल के साथ देखे। अब नेक्स्ट अपना यहाँ पर आता है Vegetative Propagation from leaves. Okay, leaves के हेल्प से Vegetative Propagation कैसे हो रहा है। तो लीव्स में आपका एक एग्जाम्पल है यहाँ पे ब्रायोफिलम। हाँ, ब्रायोफिलम जो हम लोग जूनियर क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं कि ब्रायोफिलम में अपना जो नया प्लांट्स तैयार होता है वो उसके लीव्स के थ्रू होता है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे रीड आउट करना चाहेंगे। Vegetative Propagation from leaves. Leaves of bryophyllum have leaf buds In the notches of leaves. तो जो लीव्स है ब्रायोफिलम का, उसमें जो नॉचेज होते हैं वहाँ पे बर्ड्स होते हैं। ये देखिए बर्ड्स, अब यहाँ पे बर्ड्स को देख सकते हैं, ये अपना स्ट्रक्चर जो बन रहा है, है ना, ये क्या है ना, बर्ड्स है। तो the buds develop into tiny plantlets, और ये जो बर्ड्स है यही डेवलप करते हैं टाइनी प्लांटलेट्स, मतलब छोटे छोटे प्लांट में डेवलप करते हैं। Okay, this can grow into new plants when these plantlets come in contact with moist soil. अब अगर ये जो प्लांटलेट्स हैं, अगर ये मॉइस्ट सॉइल के कांटेक्ट में आते हैं तो फिर यही आपके नए प्लांट के रूप में ग्रो कर जाएंगे। तो ये तो था Reproduction through leaves. अब जो ब्रायोफिलम में ये एबिलिटी है, ब्रायोफिलम का लीव्स में जो एबिलिटी है, इसके कारण इसका क्या-क्या नाम दिया गया है आप नेक्स्ट पेज पे देख पाएंगे। यहाँ पे देखिए, डू यू नो में लिखा है, Bryophyllum has the unique ability of growing small plantlets on the fringes of the leaves. Bryophyllum में स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है, स्पेशल एबिलिटी है, हाँ, नए प्लांट्स को ग्रो करने का फ्रॉम देयर लीव्स। तो इस एबिलिटी के कारण इसको क्या नाम दिया गया, इसके बहुत सारे नेम दिए गए हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से आ ही सकता है, तो मैं नेम्स को पढ़ना, मदर ऑफ थाउजेंड्स ये पहला नेम, इस तरह से और भी नेम्स हैं। Mother of millions, mother of millions, दूसरा डेविल्स बैकबोन, हाँ, pregnant plant, miracle leaf, sprouting leaf, spot leaf, spot leaf plant, leaf of life, okay, leaf of life. Next है, आ, इसको पहले देखिए, resurrection plant, okay, resurrection plant, life plant and good luck leaf. इतने सारे नेम दिए गए हैं किसके लिए, तो ब्रायोफिलम लीफ के लिए। ओके, तो ये तो नेम्स हैं और अलग-अलग नेम्स का अलग-अलग मीनिंग निकल रहा है, उसका लिटरल मीनिंग आप निकाल सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पे केवल नेम्स को ही बता रहा हूँ, आपका लिटरल मीनिंग नहीं बता रहा हूँ। और ये तो थे नेम्स। तो आइए नेक्स्ट अपना जो होगा Vegetative Propagation का, वो होगा रूट के थ्रू। ओके, रूट के हेल्प से नए प्लांट्स कैसे तैयार होते हैं और कौन से प्लांट्स हैं जिसमें रूट के हेल्प से नए प्लांट्स ग्रो करते हैं। तो इसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल अपना है स्वीट पोटैटो, आप देखें यहाँ पे दिखाया गया है, और ये भी अंडरग्राउंड होता है और ये रूट का ही फॉर्म है। Some plants like sweet potato and dahlia use their roots for asexual reproduction. Asexual reproduction होता है किसमें, तो डालिया में और, अ, स्वीट पोटैटो में। किसके हेल्प से, तो उसके रूट्स के हेल्प से, यानी कि रूट्स के हेल्प से नए प्लांट्स यहाँ पे ग्रो करते हैं। तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देगा कि कौन से प्लांट्स हैं जिसमें, अ, रूट के हेल्प से नए प्लांट्स तैयार होते हैं, तो आपको आंसर होना चाहिए स्वीट पोटैटो। ओके, तो ये इजी ही है। अब नेक्स्ट हम देख लें, Trees such as the poplar sends up new stems uh, from their roots. Okay, in time an entire grove of trees may form from the original tree. तो हम लोग क्या यहाँ से समझेंगे कि जो पॉपुलर ट्रीज होते हैं, है ना, आ, उसमें से नया ट्री यानी नया प्लांट कैसे ग्रो करता है। तो पॉपुलर ट्रीज में न्यू प्लांट ग्रो करते हैं उसके रूट से। क्या होता है ना, रूट से, है ना, स्टेम जनरेट होते हैं, स्टेम जनरेट होते हैं, स्टेम निकलते हैं और बाहर की ओर, ओके, और फिर वो ग्रो करके नया प्लांट्स का रूप ले लेता है। तो यहाँ भी पॉपुलर ट्री में भी जो न्यू प्लांट्स तैयार हो रहा है वो किसके हेल्प से हो रहा है, वो आपका रूट के हेल्प से ही हो रहा है। जिस तरह से आपका स्वीट पोटैटो और डालिया में नया प्लांट जनरेट होता है यानी तैयार होता है रूट के हेल्प से, उसी तरह से यहाँ पर पॉपुलर ट्री में, पॉपुलर ट्रीज में भी आपका नया प्लांट जो नया ट्रीज तैयार होता है वो किसके हेल्प से होता है, तो रूट्स के हेल्प से होता है। रूट्स स्टेम्स को जनरेट करते हैं, है ना, और वो स्टेम फिर आपका बाहर निकल के नया प्लांट के रूप में तैयार होता है। नेक्स्ट देखिए, Vegetative Propagation has a number of advantages over over sexual reproduction. देखिए ये मार्केबल पॉइंट है कि Vegetative Propagation जो है उसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज है, हाँ, किसके ऊपर, तो सेक्सुअल Reproduction के, यानी कि सेक्सुअल Reproduction के अपेक्षा Vegetative Propagation के बहुत ज़्यादा फायदे हैं। एडवांटेजेस मतलब क्या हो गया ना, फ़ायदे, लाभ, क्या बेनिफिट्स है किसका, Vegetative Propagation का। तो हम लोग एक एक करके पॉइंट वाइज यहाँ पे नोट करेंगे आ, कि क्या बेनिफिट्स है Vegetative Propagation का, हम लोग क्यों करते हैं Vegetative Propagation, या फिर Vegetative Propagation के थ्रू plants को ग्रो क्यों किया जाता है, है ना। ये देखिए, the plants produce by this method take less time to grow. पहला पॉइंट क्या होगा, लेस टाइम टू ग्रो, यानी इस तरह के से जो plants हम तैयार करते हैं इसमें कम समय लगता है, यानी हमें समय की, हमारी हमारे समय की बचत हो रही है। ओके, समय का बचत होता है, ये पहला पॉइंट हम नोट कर लेंगे। दूसरा क्या होगा, they also bear flowers and fruits earlier than the plants produce from seeds. Okay, तो क्या कहता है कि इसमें जो फ्लावर और फ्रूट्स लगेंगे वो जल्दी आ जाएंगे, यानी जल्दी इसमें फल खिलेगा और फ्रूट्स भी जल्दी, फल तो जल्दी खिला, फूल भी जल्दी डेवलप होगा। किसके रिस्पेक्ट में, अगर मान लीजिए कि आप सीड के हेल्प से प्लांट को डेवलप किए और वहीं बगल में कोई दूसरा व्यक्ति है जो Vegetative Propagation से वही प्लांट को डेवलप करता है, तो जो Vegetative Propagation से प्लांट डेवलप हुआ है उसमें जल्दी आपका फ्रूट्स खिलेगा, है ना, जल्दी फल आपको मिलेगा, ये बेनिफिट था। ओके, दूसरा हो गया थर्ड पॉइंट, हम लोग क्या लिखेंगे, new plants are exact copies of the parent plant. देखिए तीसरा पॉइंट हो गया, जो न्यू प्लांट मेरा बनेगा, तैयार होगा, वो एग्जैक्ट कॉपी होगा किसका, पेरेंट प्लांट का। यानी पेरेंट प्लांट और जो नया प्लांट तैयार हुआ इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं होगा, एग्जैक्ट कॉपी होगा। तो ये थर्ड पॉइंट हो गया। And have the same desirable characteristic characters as those of their parent plant. तो ये तो ठीक है, वही हो गया, यानी कि सेम हो गया, डिट्टो हो गया। तो थ्री पॉइंट्स हम लोग लिखेंगे। इसके अलावा यहाँ पे क्या कहा गया है, however this can be disadvantage also, और इसका डिसएडवांटेज भी है। अब डिसएडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज मतलब हानि, या कह लीजिए कि क्या हम लोगों को इससे हानि हो रहा है, है ना, डिसएडवांटेज किसका, तो Vegetative Propagation का। देखिए, since all such plants are identical, जितने भी प्लांट्स तैयार होते हैं सब के सब क्या होते हैं ना, आइडेंटिकल। आइडेंटिकल कहने का मतलब सब कुछ सेम, हाँ, everything will be same, nothing is difference, okay, कोई डिफरेंस नहीं होगा। आपका जो नया प्लांट तैयार हो रहा है और पेरेंट प्लांट में कोई डिफरेंस नहीं है। तो आइडेंटिकल कहने का मतलब समझ गए हम लोग, हाँ, everything will be same. If a disease spreads it can infect the whole lot of them. तो अगर कोई किसी तरह का डिजीज अगर उसमें फैल जाता है किसी एक प्लांट में, तो जितने भी प्लांट्स हैं अने उसके, तो वो सभी के प्लांट्स में ये जो इन्फेक्शन है वो फैल सकता है। ये इसका एक डिमेरिट था, यानी कि डिसएडवांटेज। तो ये आइडेंटिकल है, इसीलिए किसी एक में फैला तो और दूसरे में भी फैल सकता है। तो ये तो था अपना एसेक्सुअल Reproduction. और नेक्स्ट अपना है सेक्सुअल Reproduction, जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। ओके, तो I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. और हाँ, अगर मेरे चैनल पर पहली बार हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। Thanks for watching, have a nice day ahead.